हाँ अब ठीक है ठीक है जी चलो जी श्टार्ट कर रहे हैं हम लोग क्लास आखरी क्लास कैपिटल वस्टिंग की गुडिन विंग राहूल अक्षय वेजनती चलो जी अब हम लोग इस्टार्ट कर रहा है और सबसे ज़्यादा जो प्रॉब्लम हारी पहले प्रॉब्लम डिस्कस कर रहा है अभी मैं कुछ सिमुलेशन या फिर मैं सिमुलेशन के अलावा अभी कुछ डिस्कसने कर रहा हूँ अब पहले कल के डाउट्स जो आ रहा है थे बच्चों को वो डाउट्स क्या रहा है वो डिस्कसन कर रहा है एक्शली डाउट्स ये आ रहा है थे सर कि वो जो हम हिलियर मॉडल है या प्रॉबैबिलिटी दिया है तो सर कभी हम सीधा NPV निकाल कर Standard Aviation निकाल ले रहे थे ठीक है और कभी हम expected cash flow निकाल रहे थे सबसे पहले वो discuss कर ले जो समस्या है उसका समधन अभी हो जाए तो ज़्याद अच्छा ठीक है पहले उसी बात को discuss कर लेते 15 मिनट में बात समझ में आ चाहिए निशीता शुभान सो बीडिवनिंग चलो अब समझते है देखो क्या हो सकता है समझना मेरी बात पास्ट इयर बिलकुल बारिक्यों से समझ ले न ताकि आगे हमें कोश्चन कैसे करना ये बाते समझ में आ जाए अगर मैं लिखता हूँ यहां प्रोबैबिलिटी 0.5, 0.3, 0.2 और यहां कैस प्लो लिख रहा हूँ 500, 600, 700 इस तरह से 3-4 पास्टल तक चल रहा है और प्रोजेक्ट में पैसा लगा है मान लो 1000 ठीक है ठीक है सर तो यार हम लोग क्या करते हैं पहले वो समझ दे मैं अभी दो ही साल का ले रहा हूँ आपको बस थोड़ी सी बारिक्या समझा दूँ कि यार कोश्चन में आप फस रहे हो तो वो फस होना कि सर हमारे जेब से आज जा रहा है वन था उचन बिलकुल एक बार डिसिजन्टरी सोचते हैं तब पहले साल में आएगा दो पॉसिबिलिटी हैं तो नहीं यार तीन पॉसिबिलिटी है जबार तीन पॉसिबिलिटी है कितना कितना आ सकता है तो फाइव हंड्रेड हो सकता है सर और शिक्स हंड्रेड हो सकता है और सिवन हंड्रेड और क्या probability है 0.5, 0.3 और 0.2 ठीक है आगे क्या हो सकता है तो आगे फिर 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, और 3 और कितना कितना हो सकता है तो हो सकता है फिर से 500 फिर से 600 और फिर से 700 फिर से 500 फिर से 600 और फिर से 700 500, 600 और 700 और प्रबाबलिटी वही है 0.5, 0.3, 0.2, 0.5, 0.3, 0.2, 0.5, 0.3, 0.5, 0.3 or 2 सवाल बस इतना सा है यह जो second year के cash flow है यह dependent है कि independent फिर से बताना आराम से बस मैं आपका 15 मिनट लूँगा 15 मिनट में सारी बाती क्लियर करूँगा आची यह first year है और यह second year है तो बताइए कि यह perfectly dependent है अक्षे कहीं गरबढ़ है perfectly dependent में ऐसा नहीं होता है perfectly dependent अलग बात थी perfectly dependent वहने 500 आया तो अगले साल भी 500 ही आएका तो भांसू का कहना यह dependent है और निशिता का कहना इंडिपेंडेंट है निशान्त कभ इंडिपेंडेंट है cash flow 500 आए तो भी यही तीन आएगा 600 आए तो भी यही तीन आएगा 700 आए तो भी यही तीन आएगा ओके तो चाहे 500 आए 600 आए 700 आए किसी भी हालत में यही आने वाला तो ऐसा cash flow independent कहलाता है ठीक है अब यार दो तरीके थे पहला तरीका क्या था पहला तरीका यह था कि सर हम expected cash flow निकाले ठीक है और expected cash flow इसमें year wise I think यही मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं यार क्योंकि यहां cash flow जितना है यहां भी उतना ही cash flow तो दो तरीके थे या तो expected cash flow निकाले या तो एक काम कीजिए यह मानिये कि first year में भी 500 आएगा और second year में एक सिनारियो यह हो गया यहां भी 600 और यहां भी 600 और यहां भी 700 यहां भी 700 क्योंकि यार इसका अगर आप average करोग तो यह 700 ही आएगा तो क्या हम इसमें direct NPV निकाल सकते थे यास इसमें मैं क्या करता था क्योंकि यह इतना लंबा में कौन expected cash flow हाला कि कौन सा model लगेगा Hertz model लगेगा कि हिलियर लगेगा जरा बताओ कि Hertz यह हिलियर Independent है तो Hertz लगेगा कि हिलियर model लगेगा अगर मुझे expected cash flow निकालना तो standard deviation of cash flow वन लगेगा इसमें कोई अगर हिलियर लगाना है तो एक तो तरीका यह हो गए कि सर हम हिलियर model से काम कर सकते हैं हिलियर model से काम कर सकते हैं ठीक है यह ड़न है दूसरा तरीका यह है, तो हिलिर मॉडल से क्या, अगर मैं काह milyon थेक्स सथ यूं पी निकालना है तो एक ऐसे निकाल सकता उसक एक्स एक्स और इसका प्रेजेट वैल्यू निकालगर NPM दूसरा तरीका यह है कि मान लो फिर्स्ट पहले 50 एर सेकेड़, states only मतलब मैं सूज रहा हूँ या तो ये 500 500 आएगा या तो सेकेड इयर में 600 600 आएगा या तो सेवन तो मैं तीन एनपीवी निकाल लेता हूँ और उसको मैं प्रोबैबिलिटी से मल्टिप्लाई कर देता हूँ तो भी क्या आंसर वही आएगा हाँ सर तीन एनपीवी निकाला पहले साल 500 लिया सेकेड इयर 500 लिया पहले साल 600 लिया सेकेड इयर 600 लिया फिर 700 लिया 700 लिया और फिर मैंने तीन एनपीवी निकाला और उसको एक्स तो हमारा काम आराम से हो जाएगा अधिकतर ऐसे question में जिसमें यहां भी cash flow जितना है यहां भी उतना है जो पहले साल का cash flow है वही दूसरे साल का भी cash flow है ऐसे cases में हम NPV निकाल लेते हैं अलग-अलग scenario में 500-500 मानकर NPV निकाल लेते हैं 600-600 और 700-700 ठीक है तो जब NPV निकल जाता है उसका हम expected NPV निकाल कर standard deviation निकाल लेते हैं हमको इसमें जरूरत नहीं पढ़ती हिलियर मॉडल से हलांकि वो भी कर सकते हैं यहां तक ठीक है यहां तक कोई समस्या है क्या condition क्या है condition है पहले साल जितना दूसरे साल भी उतना तीसरे साल भी वही चोहते साल भी वही तब की में बात कर ठीक है अब सुनो आगे समस्या पस्ट यह अगे समस्या 0.5, 0.3, 0.2, 500, 600, 700, 0.1, 0.4, 0.5, 700, 300, 400 ठीक है अब रोवन का कहना है सर यह परफेक्टली डिपेंडेंट में हर्ट्स मॉड़ल लगे का न हाँ जी परफेक्टली डिपेंडेंट में हर्ट्स मॉड़ल लगे का कोई शक्की बात नहीं है पर यह जो cash flow है यह कैसे cash flow में फिर से समझाने की कोशिस करो अब ध्यान से देखना सर्फ कितना लग रहा है 1000 तीन कंडिशन हो गई एक दो तीन 500 600 और 700 और क्या probability है 0.5, 0.3 और 0.2 ठीक है जब अब तीन cash flow फिर से लेकिन अब 500, 600, 700 नहीं है अब कितना है अब है 700 second year में 300 और 400 फिर से 700, 300 और 200 और फिर से 700, 300 और 200 अब probability है 0.1, 0.4, 0.5, 0.1, 0.4, 0.5, 0.1, 0.4, 0.5, 0.1, 0.4, 0.5 ठीक है फिर से पहला कोश्चन ये cash flow second year का dependent है की independent first year second year first year का dependent ये independent independent बिलकुल हाँ जी independent और यहाँ जो model लगेगा वो भी कौन सा लगेगा hill year model लगेगा पर इस condition में क्योंकि first year का cash flow अलग है second year का cash flow अलग है तो इस condition में यह नहीं मान सकता कि पास्व में आएगा दो साल तक चलो यार तीन NPV निकाल लेते और काम खतम करते तीन NPV निकाल कर काम खतम नहीं कर सकते इस condition में मुझे यहां का expected cash flow निकालना पढ़ेगा और यहां का expected cash flow निकालना पढ़ेगा ठीक है अगर first year का cash flow और second year का cash flow अलग-अलग है तो आपको expected cash flow के हिसाब से ही NPV निकालना पढ़ेगा अब यहां तीन NPV निकाल कर आप काम नहीं कर सकते कर सकते हैं पर टाइम ज्यादा लगेगा कोई बता सकता है second year का expected cash flow कितना आएगा याद रखना first year का अलगाएगा second year का अलगाएगा कोई है जो बता सकता है second year का expected cash flow कितना आएगा मैं भी तो देखूं कितना पढ़ा है सेकेंड येर का एक्सपेक्टिट कैश प्लो कितना आये खाए 195 निशांत बाकी लोगों को क्या हो गया है सिंपल तो पूछ रहा हूं यार कुछ तो इस्विशल था नि मेरे ख्याल से आप जवाब नहीं दे पा रहे हैं सेकेंड येर का एक्सपेक्टिट कैश प्लो कितना आएगा निशांत का आंसर आया 195 मैं भी चेक कर लेता हूं 195 या 390 390 ना यार 390 एक्जेक्टली 390 बेलोगल सही मोनालिशा निशिता सबका 390 और कैसे निकालना आपने इंपल सहर 700 इन 2.1 प्लस 400 इन 2.4 प्लस 400 इन 2.5 है क्या मैंने सही लिया 700 इन 2.1 400 इन 2.2 और 400 इन 2.5 हां सर अच्छा चैंज कर दिया है आप पर कुछ बच्चे क्या बोलते यहां यहां भी डाउट आया था सुनो ना बच्चों का क्या डाउट साय था पहले सुन लो हो सकता है आपकी भी डाउट साय उनका गयना नहीं नहीं सर इसको जो मल्टिप्लाई करेंगे 0.5 इंटू 0.1 इसको मल्टिप्लाई करेंगे हम 0.05 से और सर सुनो इसको 300 को ऐसे होगा 0.5 into 0.2, 0.20, कुछ बच्चे ऐसे भी बोलते है, कुछ बच्चो का गहना है सर, अगर हमको ये वाला cash flow निकालना है न, ये वाला, तो multiply इससे थोड़ी नहोगा, वो तो joint probability से होगा, कुछ बच्चो का कहना ही है, हाला कि आप ऐसे नहीं हो, मैं जानता हूँ, अगर मैं कहूँ, सुनो गया, अब सुनी लो, अगर मैं joint probability से multiply करूँ, या सीधा multiply कर दूँ, answer एक ही आना है, answer एक ही आएगा, विट्टे, answer एक ही आएगा, it means, हम second year के cash flow को सीधा भी multiply करेंगे, तो second year का expected cash flow, उतना ही आएगा, जितना आप joint probability से multiply करोगे, उसकी वज़ा है, कि ये probability सेम है, सारी probability सेम है, और cash flow भी उसी सबसे सेम है, खाज बात समझने की कोशिश करते हैं, जो अंतर है, वो समझते हैं, अब इसको हम ज्यादा नहीं ख कर रहा हूँ, अगर, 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 यहां भी 500, 600 और 700 होता, 500, 500, 600, 600 और 700, 700, इस तरह से होता, मतलब हर साल जो cash flow है, वो उतना ही होता, तो फिर हम सीधा 3 NPV निकालते, और probability से multiply कर देते, answer आ जाता, तीन NPV निकलता, पर पहले साल का cash flow अलग है, दूसरे साल का अलग है, तीसरे साल का अलग है, तो फिर हमको expected cash flow से multiply करना है, और एक NPV निकलना है, ठीक है, ठीक है सर, तो एक तो NPV निकलके कर लीजिए, या तो expected cash flow, बच्चों बहुत परिशान है कि सर, NPV निकलके करेंगे कि expected cash flow के, सुनोगे अब, अब जवाब देना, जल्दी जल्दी जवाब देना, ये question number 13, 37 हो चुका है, क्या first year का cash flow अलग है, second year का cash flow अलग है, third year का cash flow अलग है, yes, तो क्या किया जा है, इसके लिए, सर, यहां का expected cash flow निकालो, यहां का भी expected cash flow निकालेंगे, यहां का भी expected cash flow निकालेंगे, और NPV निकालेंगे, ठीकछ है यहाँ तक हां सर जब ये अलग हो य अलग हो ये अलग हो तो expected cash flow निकालेंगे और हा जी, अब expected cash flow निकालेंगे, और काम करेंगे, ठीके सर यह बात हमको समझे में आके, cash flow अलग-लग है, अगला, और एनपी भी कैसे निकालेंगे, और जब cash flow ही निकाल रहा है अलग-अलग साल का तो hill year model लगाएंगे और काम कर देंगे hill year model से हम extended aviation अब ये वाला question सुनना ध्यान सी ये वाला question इसमें सर्फ first year का cash flow अलग है second year का cash flow अलग है और third year का cash flow अलग है तो यहां भी expected cash flow निकालेंगे expected cash flow निकालेंगे और NP भी निकाल लेंगे अब यहां ध्यान से देखना ये वाला पा project why यहां बुले हर साल आएगा 40 मतलब first year में ये आएगा second year में भी होगा 40, 45, 50 फिर आएगा 40, 45, 50 इसको हम दो तरीके से निकाल सकते हैं किस तरीके से निकाल सकते हैं या तो 40, 40, 40 लेके एक बार NP भी निकालेजिए 45, 45, 45 लेके दूसरी बार NP भी निकालेजिए तीसरी बार NP भी निकालेजिए probability से multiply कर दीजिए तो expected NP भी आजाएगा और फिर आप standard deviation निकालेजिए हाँ ची सुभान सूँ मैं बस यही कहना चाहता हूँ आपको देखना पड़ेगा कि first year का cash flow अलग है second year का अलग है third year का अलग है तो फिर आपको क्या काम करना पड़ेगा हर साल का expected cash flow निकाल के काम लेकिन हर साल का cash flow एक जैसा है इधर का जितना है अगले साल कभी उतना है तो फिर आप चाहो तो तीन NP भी निकाली है क्योंकि तीन probability और काम कर लिए यह वाला गोशन बता हूँ जल्दी से कैसे किया जा सकता अलग कि यह तो perfectly वाला है ना perfectly तो perfectly वाला तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं हो इसमें कोई दिक्कत नहीं हो यह वाला बताना यह वाला इसका आंसर चाहिए मझे कैसे किया जाए इसको एक से पास साल हर साल एक लाक एक लाक एक लाक लाक फिर second year में एक लाक तर इसका मतलब क्या है 1, 1.1 और 1.2 second year में भी 1, 1.1, 1.2 फिर 1, 1.1, 1.2 क्या हम 3 NPV निकाल सकते हैं? यास प्रीती, expected NPV निकाल लेंगे बस बात कहता हम 3 NPV निकाल के काम कर लेंगे बस तो अब मेरा जो समझाना था वो खतम हो गया कि यार हमको कब expected NPV निकालना और कब expected cash flow निकालना that's it और मुझे ज्यादा कुछ नहीं कर लेंगे हाँ वेजनती 3 NPV निकाल के काम कर लेंगे ठीक है सर question number 38 में तो हमने expected cash flow से लिया किया है question number 38 एक second में देख लेता हूँ question number 38 में जो project X है उसको तो expected cash flow से ही करना है जो project Y है उसको आप expected cash flow से भी कर सकते हो उसको आप 3 NPV निकाल के भी कर सकते हो project Y की में बात कर रहा हूँ दोनों condition X के लिए तो आपको expected NPV निकालना पड़ेगा expected cash flow निकालना पड़ेगा project X का मैं project X की बात कर रहा हूँ question number 38 तो expected cash flow से ही होगा na project X project Y का आप दोनों तरीके से निकाल सकते हो सुब उसमें आपके पास क्योंकि हर साल उतना ही उतना है तो इसलिए काम हो गया आप expected cash flow से भी निकाल सकते हो पर इसको आप expected NPV से भी निकाल सकते हैं question number 38 में perfectly dependent नहीं है perfectly dependent नहीं है यह तो हिलियर मॉडल लगा है आपने बिल्कुल आप कर सकते हो project Y के लिए कोई दिक्कत नहीं है मैंने का ना एक या तो हिलियर मॉडल से कर लीजिए या तो आप 3 NPV निकाल लीजिए project Y में 3 NPV अलग अलग और आप 3 NPV के हिसाब से standard deviation of NPV निकाल लीजिए तो भी चल जाएगा project Y के लिए में project X की में बात कर रहा हूं उसके लिए आपको हिलियर मॉडल ही लगाना पड़ेगा आपको expected cash flow निकालना पड़ेगा question number 41 right है right है अच्छ है कोई दिक्कत नहीं है question number 41 perfectly dependent है तो इस matter में बात नहीं करूँगा यह तो easily हो गया होगा question number 41 में कोई problem नहीं चले और इसका video भी record किया हूं अच्छी तरह से record किया हूं तो उसमें और एक बार देख लिए ना अगर doubt आएगा तो पर मुझे नहीं आएगा मैंने हर एक question में बता रखा कि इसमें मैंने क्या कर रखा ठीक ठीक है अब मैं आगे चलू चलो ठीक question number 41 hertz model है na question number 41 हाँ जी हें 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 41 hertz model है 100% है और ट्राइव पर डाल दूगा अपलोड नहीं हुआ है record हुआ है अपलोड नहीं हुआ है मैं डाल दूगा ड्राइव पर ठीक है चलो जी अब हम काम करने जा रहे हैं आगे चलो मैं उन बच्चों का वेट कर रहा था जो आघिसमें बीजी थे 2 टॉपिक बचे हुए थे उसमें से एक टॉपिक था हमारा edes्चिश्टिट प्रेजंट वैन्यूथ्य गिंचिश्टिट प्रेजंट वैलींड नहीं होगा क्योंकि उसमें गेरिंग और बीटा addicted present value जो मैं पढ़ाऊंगा वह business valuation में पढ़ाऊंगा addicted present value यहां नहीं होगा क्यों नहीं होगा वह मैं समझा दूंगा लेकिन अब हम जो करेंगे एक topic है श्यूमिलेशन ठीक है अच्छा टॉपिक है पोश्चन नहीं दिया है इंस्टिट्यूट ने पर यह टॉपिक दिया हुआ तो चलो इसको खतम करते हैं सबसे बड़ा काम यह खतम करें फिर सुचेंगे क्या करना अच्छे बार बता हूँ टेश्ट का क्या लगता है जैसे यार कोई बच्चे एक बार टेश्ट देगा दो बार तीन बार चार बार पाच बार छे बार तो उसके पास होने की क्या प्रोबैबिटी ज्यादा की कम मैं क्या कहना चाहरा हूँ अगर बार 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 ट्रायल मार रहा है उस चीज को बार बार ट्रायल मार रहा है तो पास होने की प्रोबैबिटी क्या लगती है अगर बार बार उसी चीज को कर रहे हैं तो पास होने की प्रोबैबिटी ज्यादा की कम ज्यादा तो वो ही काम हम यहां करने वाले निशान्त 90% बहुत ज्यादा चलो तो देखते हैं न यहीं वो ही काम कर रहा है और कुछ नहीं है कुछ इस्पेशल नहीं इतना आसान टॉप्टिक है यहां क्यों डाला वो समझ नहीं आता एक्जामपल के साथ साथ डिसकस करेंगे एक्जामपल एक्जामपल हाँ बिकार की बात है तो कितनी भी कर लो यार क्या फर्क बढ़ता है लेखो अब कॉश्ट और प्रोजेक्ट रुपीज वन लग ट्वंटी थाउचन इसकांटिंग रिट तैन पॉर्टिक है इफएटी और प्रोबैबिटी इफएटी और प्रोबैबिटी तो इफएटी कितना आ सकता है इफएटी सिक्स्टी थाउजंड भी आ सकता है पॉर्टी थाउजंड भी आ सकता है और थर्टी थाउजंड भी आ सकता है इस बात की प्रोबैबिटी है पॉइंट थी पॉइंट पाइफ और पॉइंट तो ठीक इसके अलावा लाइफ तर प्रोजेक्ट कितने साल चलने वाला प्रोजेक्ट कितने साल चलने वाला ये भी तो नहीं मालूम न हमको हम कैसे बोल सकते कि यार साथ साल चलेगा कि आठ साल चलेगा कि पास साल चलेगा तो लाइफ कितनी हो सकती है life ऐसा लग रहा कि पास साल भी हो सकती है छे साल भी हो सकती है साथ साल भी हो सकती है और आठ साल और इस बात की क्या probability इस बात की probability 0.1 0.4 0.3 और 0.2 रेंडम नमबर कैश लो चलो लॉट्री लगाते है अब सुनना मैं आप से कोई भी नमबर बोल रहा हूँ कहां से स्टार्ट करें सा नमबर दोड़ीट बोल तो दोड़ीट कहां से स्टार्ट करते हैं तीन भी बोल सकते हैं चार भी बोल सकते हैं एक काम करो टू टू वान टू 99 तक कोई भी नमबर बोली सर एक नमबर हमने बोला 19 अच्छा 99 तक बोलना है निशिता सेवर 86 वाउ 1 टू 99 तक कोई भी नमबर बोलोगे कोई भी एक आया 55 ठीक है जी 69 ठीक है जी 17 और 7 एक दो तीन चार पार ऐसे ही लाइफ फिर कोई नमबर चाहिए कोई भी नमबर बोल सकते हो इशिता 30 45 99 वाउ 81 और एक चाहिए तर एक अपने दरब से लिख दीजिए 12 अच्छा 6 सॉरी मैं 12 लिख चुका हूँ लिखना भी है कॉपी में किशन हो गया हो गया किशन 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 पाच पाच नमबर लिया बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है कि मैं 10 10 डिजित तक काम कर शुप का कहना 0 0 वो 1 में कहां आता है चलो आगे लिखोगे using accumulation technique calculate expected अब सुनो cash flow कितना आ सकता है cash flow कितना आ सकता है तर 60,000 भी आ सकता 40 भी आ सकता 30 भी आ सकता पर यह थोड़ी न मालूम है और कितना आएगा यह confirm नहीं मालूम हाला कि हम probability लिख रहा है पर यह कुछ रैंडम नंबर की help से कुछ करने वाले हैं कुछ करने वाले हैं क्या करने वाले हैं life कितने साल चल सकती है पाच भी छे भी साथ भी आट भी तो चलो नहीं अब हम काम करने जा रहा है सिम्यूलेशन टॉपिक है ओपरेशनल रिशर्च का पार्ट है वह गलती से यहां डल गया है तो सब सबसे पहला काम क्या करेंगे सबसे पहले लिखोगे इस टेप नंबर वान यहां तक लिख लिख लिया है न सब लोगों ने तर यहां लिखोंगा यह तो लिख लिया न इसको मैं रफ कर रहा हूँ आखरी तक समझना सारी चीजे समझ में जाएगी बहुत काम की चीजे मज़ा आएगा इस टेप नंबर वान यह पाथ नहीं लगेगा इस वे आप टेंशन मत लीजे पर क्या होगा चलो काम करते हैं सबसे पहले कैलकुलेट आख्युक्त क्युमच्त क्युमच्त क्युमस्त वा वन् काम का मत लॅबलीक आपर पर और यह दिएउरने आप हूबलीक म।ोदमनू цен बढ़ बरूएउरने और क्युमस्त उजया LDR कप करवाने हैं बस ये topic खत्म होने के बाद आज ही होगा आप tension आज ही होगा ठीक है जॉइन कर सकते हो क्योंकि ये जो पढ़ा है वो किसी को नहीं आता है ठीक है ठीक है तो सर सबसे पहले में क्या लिखने वाला हूँ CFAT कितना कितना है सर सिक्स्टी थाउजन पोर्टी थाउजन और थर्टी थाउजन cumulative probability जब बहले probability लिख देते हैं थोड़ा सा अच्छे से कर लिख probability मान के चल रहा हूँ है question है question paper कर तो probability तो लिखना पड़ेगा 0.3 0.5 और पॉइंट अब क्या लिखने जा रहा है अब लिखने जा रहा है cumulative probability पॉइंट थी अब इस थ्री में इस फाइब को एट कर देंगे तो सर यह जाएगा point और इस पॉइंट में point 2 को एट करोगे तो क्या जाएगा one ठीक है सर अब क्या देंगे हम रैंच और रैंच कैसे देंगे की point 3 है मतलब 30 percent तो रैंच जो दिया जाएगा यह दिया जाएगा 0 to 29 ऐसा कर क्यों रह सर समझाओंगा समझाओंगा वेट करो और इसको कहां से रैंच दिया जाएगा 32 79 हा सर ऐसा हमारा किया हुआ है कहीं ना कहीं मैं जानता हूँ और यह रैंच कहां से दोगे 82 102 यहां तक हो गया सब लोगों का 99 थैंक यू निशान्त यहां तक हो गया सब लोगों कहा 99 नहीं आएगा गलती से हो गया था वाई चलो अभी क्या है हम चीट बनाएंगे हाँ सूब 99 लिख लिया लिख लिया आ है 99 ए बगवाद अब किसका करेंगे आफ लाइफ का करेंगे ठीक वैसी जैसे अभी किया है फिर मैं समझाने की कोशिश करूँगा कि हम करने के वाले क्या है ऐसी किसका करेंगे हम लाइफ का यहां लिखेंगे लाइफ यहां लिखेंगे प्रोबैबिटी यहां लिखेंगे क्यूमिलेटीव प्रोबैबिटी और यहां लिख देंगे रैंच स्टेट्स जैसा है हाँ इसी के बाद यह जैसा नहीं है कोई टेबल में नहीं है इसी के बाद आप कर लीजिए अब हम लाइफ के लिए रैंज निकाल रहे हैं ठीक है लाइफ कितना है पाथ साल, छे साल, ताथ साल और आट साल 0.1, 0.4, 0.3 और 0.2 0.1, 0.5, 0.8 तो पाद आप सेम टेबल में करना है क्या सेम टेबल में टेबल नहीं है यह तो मेरे पास जगा मैं इसको अलग-अलग करना चाहता था इसलिए लाइन खिछ लिया आप सेम टेबल में भी कर सकते हो या फिर और एक टेबल बना सकते हो कोई दिक्कत नहीं ऐसा कोई रूल से नहीं जाएं और वन तो सर इसको 10 हो गया तो यह 0 टू क्या हो गया 9 ठीक है सर अब कहां से आए गया 0 टू 9 10 टू 49 और सर यहां कहां से आएगा 50 टू 79 और 80 टू 99 10 टू 49, 50 टू 79 और 80 टू 99 गर्रेक्ट ठीक है तो रेंज कैसे बना रखे हुए एक बर बता दीजी कुछ नहीं 0.1 को मेरे माला 10 पर्षेंट अगर 10 पर्षेंट है 10 10 तो मैं 0 टू 9 मतलब 10 से एक डिजिट पहले ले रहा हूं ठीक है सर अब जब यहां स्टार्ट कर रहा हूं तो यहां नाइन तक तो यहां खतम हो गया तो फिर यहां से कहां से लूँगा तो फिर मैं लूँगा 10 से 49 मैं देखिया से समझ में आ गया हो का जब 49 यहां खतम हो यहां 50 यहां एट पर क्लोस करना तो 79 पर क्लोस कर दिया एक डिजिट पहले क्लोस कर रहा हूं क्या अफीक है सर, आप क्या असर यह बताओ, तो चिट बनाना है बहुत सारी चिट बनाना है random नमबर यार कोई भी दो नमबर उठाने कोई भी do nemन नमबर जो जो भी दिया रहे गवा यह, random नमबर आप नहीं बताया मुझे यह दो नमबर लिखा है, एक लिखा है 19 और एक लिखा 30 अब इसको बेस लेकर देखो 19 कहां पर आ रहा कैश फ्लो में 0 से स्टार्ट कर रहा हूँ 0 से स्टार्ट किया जाता हूँ वैसे मैं 0 से भी बोल सकता था रेंडम नंबर कोई दिक्कत नहीं चलो जी चलो अब concept कर लेगा concept कर ले एक बार अब मैं क्या कर रहा हूँ मुझे रेंडम नंबर पता है पहला बाला उठा रहा हूँ कैश फ्लो में लिए 19 नंबर तो देखो 19 कहा आ रहा 19 किस रेंज में आ रहा 19 19 किस रेंज में आ रहा है सर वन नाइन आ रहा है इस रैंज में मतलब कैश फ्लो हर साल आएगा कितना साथ हजार रुपय और कितने साल तक आएगा तो 30 देख लिए 30 कहां 30 कहां 30 कहां 30 यह 30 और कितने साल तक आएगा 6 साल तक हाँ तो मैं कोई भी दो random number लूँगा और उसके हिसाब से NPV निकालूँगा ठीक है सर फिर दो random number लूँगा फिर NPV निकालूँगा फिर दो random number लूँगा फिर बार-बार NPV और जितनी सारी NPV आईगी उसका average मारीगे बस यहां हम अपने हिसाब से अपने लॉजिक से काम ने कर रहें क्या हो सकता कुछ भी हो सकता है आपके एक्जाम है भई एक्जाम में तो कुछ भी हो सकता है अच्छा सर हाँ और NPV निकालेंगे मतलब सर भार बार पेपर देंगे हाँ बार-बार और कुछ भी हो सकता है कुछ भी और जितनी बार पेपर दोगे तो पास होने की प्रोबैबिलिटी या एनपी भी जो निकलेगा ना उसकी जो प्रोबैबिलिटी वो बहुत जादा होगी तर ये गलत तरीका है गलत कैसे है मुझे बताओ अब एक बात मैं आपसे पूछ रहा हूँ मान लो सुनना ध्यान से बिट्टी अब मैं कुछ पूछने जा रहा हूँ अगर मैं चिट ठेकता हूँ सबसे देखो ये रेंज इसको अच्छे समझे इसको समझो समझ में आ जाएगा यहां कहां से कहां तक का नंबर है 123459 तक सबसे बड़ा रेंज कौन सा दिखाई दे रहा है सबसे बड़ा रेंज कौन सा दिखाई दे रहा है अगर मैं सबसे बड़ा रेंज की बात करो सबसे बड़ा रेंज या फिर आप यहां की बात कर लो सर सबसे ज़्यादा अगर हम चीट फेके और उठाएं चीट तो सबसे ज़्यादा जो आएगा क्या chances है कि कौन सा 40,000 आने के ज़्यादा chances है कि नहीं है ये बताइए हां सर 40,000 आने के ज़्यादा chances है मैं वही तो बोल रहा हूं क्योंकि कि इसकी probability जदा है, जिसकी probability ज़्याद आएगी उसकी range भी तो ज़्याद आएगी, probability को cumulative करने का मतलब ही यह है, जिसकी probability ज़्याद आएगा और 45,000 अने की probability बहुत ज़्यादा हो जाएगी, बस यही मैं आपको करवाने की कोशिश करा, इसी को बोले जाता है सीमिलेशन अच्छा कि इतने बार करो क्योंकि हमको कुछ भी कनफम नहीं है अब जब मैं एवरेस करूंगा एवरेस तो उसमें मालूम है ज्यादततर कैश फ्लो कितना रहेगा 40,000 अच्छली ना रैंडम नंबर हमने 5 लिया सिर्फ 5 ऐसे तो बहुत सारे बहुत सारे रैंडम नंबर हो सकते हैं तो बस मैं यह कह रहा हूं कि यार हमारा जो ज़्यादा चांसे होगे ना वह 40,000 आने के ज़्यादा चांसे हो हाला कि 60,000 भी कई बार आएगा 30,000 भी कई बार आएगा ठीक है सर तो अब हिम्मत दिखाते हैं और निकालते हैं यह कैसे निकालेंगे यह रैंडम नंबर हम अपने मन से लेगे अगर चीट में 0-29 में हिससे ही निकला वो तो लक वाली बात हो गई है कि 0-29 यहीं वाला निकला तो फिर हम तो 60,000 नपी भी ले रहे हैं लेकिन क्या लगता है यार प्रोबैब्लीटी का मतलब ही है कि यार ज़्यादा चांसे अगर चीट आपने चीट में से आपको कुछ निकालना है तो आप खुछ सोचोना है अधिक तर क्या लगता चांसे इसके ज़्यादा चांसे सोगे ठीक है रैंडम नंबर आपको अपने मन से नहीं लेना है भई रैंडम नंबर दिया रहेगा कोश्चन के साथ में खेर आओं के पास बहुत सारा है बहुत सारे हैं प्रोबैबली टू थर्टी परशेंट है अब मैं काम करवा हूं अपना फिर बाद में सुचेंगे कोश्चन ही नहीं है भाई क्यों हम मेहनत कर रहे हैं सिमुलेशन सिमुलेशन टॉपिक है आपको उसका कोई कोश्चन नहीं दिया टी वाई के ऐसा कुछ प्रैक्टिस के लिए यह तो मैं एक्जाम्पल के थूरू आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं एक कोश्चन मैंने डाल रखा जो इलस्ट्रेशन है आई सी यह एक है कि कैसर स्टार्ट कर रहे हैं लोग स्टेप नॉम्बर टू कैलकुलेशन आफ एन पीव पर दो बना लेशन दो सबसे पहले बात करेंगे कैश लोग रेंडम नंबर और कैश लोग फिर बात करेंगे लाइफ की में भी रेंडम नंबर और लाइफ फिर सर क्या ले लेंगे प्रेजेंट वैल्यू अनुटी फैक्टर और सिधा एन पी भी निकालेंगे टाइम खराब नहीं करेंगे ठीक है जी तो चलो जी एन पी वी किया कॉस्ट और प्रोजेक्ट कितना है और कॉस्ट और प्रोजेक्ट है एक लाइफ पीसे जा कैश फ्लो 19 में किस रैंज में आएगा कैश फ्लो किस रैंज में आएगा नाइटीन यहा है तो हर साल कैश फ्लो आएगा मे में 30 random number 30 कहां गया 30 कहां गया 30 कहां गया 30 कहां यहां एक छे साल लाइफ छे साल आईगी ना यार पताते जाना गरवड़ मत कर देना discounting rate हमने कितना लिया था 10% 10% का PV AF 6 साल का तर यह आगया 4.3 55 तो साथ हजार इन्टू 4.355 माइनस एक लाग बीस हजार तो सरी एनपी भी आगया 1413 दबलो हाँ जी साही बस एनपी भी नहीं कालते जाना ठीके सर चले अगले पर अगला रेंडम नंबर है 55 और लाइफ के लिए क्या है 45 निसीता 1413 00 बिलकुल साही पहला एनपी भी निकल गया क्या टाइम पास टॉपीक है सर अगले चले 55 55 55 55 किदर गया है यहीं आएगा सर पॉड़ी थाउजिन पॉड़ी फाइफ 45 सर यहां आएगा खेशा तो सर 6 साल का तो वही आएगा 4.355 4.355 चालिस्टर माइड़ी आएगा है 54 200 बिलकुल साही आगे चले अब की बार रैंडम नमबर है 69 99 69 और 99 चेक करते हैं 69 फिर वहीं आएगा देखा कोई मुझसे बोल रहा था की डेखो तो में चालिसटर ज्यादा आ रहा मैं मैं जानता हूँ यह तो मैंने बाद में लिखा यह तो नमबर आप पहली बता चुके है मझे खेर 69 चालिसटर और 99 मुझे किसी ने कहा था 99 99 पे कितना है जाएगा सर कितने सा लाइफ है एक साथ आज्थ किस ने कहाने किक पाई पॉइट यर्स एक तना रहा है यह वाट कितना और डिवाई वन पॉइंट वन जिरो एक दो तिन चारफ पाई पॉइंट THREE THREE FIVE PAKKA NA मांशे, हाँ सर 5.335 NPV बोलिए 93,400 चलो, इसके बाद आगे चले किया यस, आगे चलेंगे 17 और 81 17 और 81 तो 17 पर कितना आ रहा है सर 17 पर तो 60 था हुजन आ गए और 81 पर लाइफ कितना हो गए 81 पर वापस सर 80 एर्स हो गए प्रेक्टर तो ही रहेगा 120,100 120,100 फिर आगे चलें रेंडम नमबर लाष्ट 7 और 12 7 और 12 अंसर भी आ गया है बच्चुक 7 7 किसी ने कहा था 7 7 मतलब यहां 60 था हुजन ओर्थ का गलत हुआ ए भगवा कितना ट्रस्ट करता हूँ मैं आप पर ओर्थ यह का कितना आ रहा हुज 60 था हुजर इन्टो 5.335 माइनस 1 लाग 20 अभी ठीक है अभी ठीक है 200,000 ठीक है और लाइफ है 12 12 किदर आएगा 12 किदर आएगा 12 किदर आएगा तो यहां एगा लाइफ है छे सा छे सा छे साल का तो निकला है 4.355 तो सर 60,000 इन्टो 4.355 माइनस 1,000 एन पीवी वी वापस वही आगा है 1,4,1,3,00 इसके बाद क्या करते हैं इसके बाद आवरेज कर लेते हैं इसका टोटल मारोगे डिवाइड बाई कितना इतने रेंडम नमबर हो गया है 1,2,3,4,5 5 से डिवाइड करोगे तो एवरेज एन पीवी है जाएगा अच्छा सर 1,4,1,3,00 प्लस 54,200 प्लस 93,400 प्लस 2,00 141,3,00 दिवाइड बाई पर 5 एवरेज एन पीवी आगा है एवरेज एन पीवी को क्या बोलते हैं एक्स बार या एक्सपेक्टेद एन पीवी बोल सकते हैं कितना आ रहा है 1,2,60,60 तर यह कैसे आया था 6,3,0,300,000 दिवाइड बाई 5 तर इसके बाद क्या करेंगे इसके बाद स्टेंडर्ड एविएशन निकालेंगे यह तो पता है और एवरेज भी पता हो गए 1,2,60,60 यह सही है न? हाँ जब यह पता है और mean पता है फिर standard deviation निकालेंगे वापस x-x bar से और फिर उसके बाद लगीगा तो coefficient of variation निकालेंगे और फिर देखेंगे कि risk कितना है और जितना risk है उसके हिसाब से हम discounting rate लेंगे और उतना नहीं पूछता है आपको ठीक बस यह निकाल दो कहता है बस बात करता है कि यह एक्शुल में यह है कि अनबायस पता नहीं कि क्या होने वाला सच्चाई तो यहीं कि हमको भी नहीं मौलुम्दि कि 50 आएगा कि 40 आएगा कि नाइफ 6 साल की की साहता fake कि 8 साल रहेगी तो यंशा रिक तरीका है कि चलो कुछ भी करके देखते हैं यह भी हो सकता वह हो सकता कई बार ट्राएल मारके देखेंगे SAY आप बार पेपर होते हैं गहार्य झितनी बार तो यह probability कहां से पता लगती थी हाँ तुक्का मारना बोल सकते बिलकुल सही तुक्का मारना बोल सकते हैं बस दो ही स्टेप से सूभ और कुछ नहीं आगे पूछता नहीं है मैं चाहो तो बहुत कुछ आगे करवा दू इसमें लेकिन आगे आता नहीं है आगे क्या होगा इसक क्या होगा कोईफिशेंट वेरियेशन निकालना पड़ेगा काम तो बहुत कुछ है आगे पूछता नहीं है तो हम क्यों महनत करें है तो ही बोल रहा है चलो मैं आपकी बातों में इसमेलेशन का मतलब क्या होता है कि यह किसी भी चीज के लिए तैयारी करना अगर मैं वोलो त्योरिटिकल क्या है यह जैसे आर्मी में जाते तो उसके लिए बार-बार ट्रायल लिया जाता है कि आपको इस तरह से और भी मॉक टेस्ट आप बहुत सारी चीज समाझ सकते हैं इसके मिल जायगे का मतलब होती इक यहां अपने हिसाब से करते लिए कहीं से पता करते है कि नॉर्मली क्या होगा और यहां चीजे यहां मिया बहुत बहुत सकता उस हिसाब से थैंध बटो हाँ जी इसके बिना अगर करना हो अब इसके आगे भगवान ना करें पूछे तो क्या करेंगे अगर इसके आगे अगर पूछ लिया पूछ लिया तो कुछ नहीं पूछेगा इसके आगे अगर पूछा तो HD निकालेंगे और काम करेंगे कोई efficient or variation पूछे का बस और कुछ नहीं है एक topic डल गया था theory में इसलिए मैंने करवा दिया और इसका illustration भी डला हुआ है हमारी book में देखो question number 49 question number 49 कि रोवन जितने चाहे मजे ले लो अभी मुझे करवाना करवाना नहीं है मुझे सिर्फ समझाना यह सिर्फ illustration है मेरे जो टाइप इस ते उसने पूरा की पूरा प्रिंट कर दिया पर अभी सुनो illustration illustration की तरह होगा तो जड़ा समझना इसको question को कैसे करोगे मैं काम-काम की चीज पढ़ना इतना बड़ा पढ़ने का टाइम नहीं है तुनो गए rate of interest कितना दिया 10% काम-काम की चीज देख लो यार बस rate of interest दिया 10% कभी-कभी illustration उठाकर डाल देता है इसलिए मैं बोल रहा हूँ और cash flow कितना दिया 1,30,000 rate of interest मालूम है cash flow पता है कि 1,30,000 ठीक है और कुछ variable दे रखा है कि यार क्या क्या हो सकता cash flow क्या हो सकता देखो अच्छे से 10,000, 15,000, 20,000 और ये बहुत सारा और इसकी probability दिया है तो क्या cumulative probability हो सकता है? यस और year भी दिया है इसकी भी probability दिया है आपको question में वो illustration समझाने के लिए दिया था इंस्ट्रिट्यूट ने और random number solution में नहीं है ये गलती से solution चपा ये solution नहीं है अच्छा सर अब सुनो ये है random number ध्यान से देखना पहला काम क्या होगा सर? पहला काम मुझे बताओ सर वहा है divided by 5 भाई मुझे average निकालना है ना अगर मैं अरी बात समझो आपको मैं extra समझाने की कोशिश कर रहा था अगर मैं कहूं आपको बस ये NPV निकल के छोड़ देना simulation में यही होता ये NPV निकल कर छोड़ देना काम खतम अब इसके आगे हम ये कर क्यों हो रहा है तो मैं आपको ये समझानी की कोशिश कर रहा हूं अजित इसके आगे वह आपने आपने कितना छे NPV निकल लिया और वह कहेगा कि चलो ठीक यार पर छे NPV आप NPV निकल लिये फिर expected NPV निकल लिये फिर standard deviation निकल लिये फिर coefficient इतना बड़ा तो आएगा नहीं चलो ठी random number देखे क्या पहले सुनो ना बच्चो सुनो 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 थोड़ा सा कि यार इसके बात ये दे दिया मैंने आपको और probability दे दिया लाइब दे दिया और probability दे दिया इसके बात काम क्या करना होगा सार रैंज बनाना होगा वह बना लोगे आप क्योमिलेटिव प्रोबैबिलिटी और रैंज वह किस तरह से बनेगी वह इस तरह से बन जाएगी यह रैंज बन जाएगी ठीके सर रैंज हो गया अब क्या चाहिए सर अब नंबर इस इक्जांपल में बारा लाग कॉस्ट और प्रजेक्ट का क्या यूज इस इक्जांपल में एक लाग बीसे ज़ार माइनस करके इंपी भी निकाला होगा ये नपी भी है भगान माइनस किया किने किया मुझे नहीं मालूँ देख लों कि एक बार आना यार एक लाग बीस सुब एक लाग बीस जार माइनस करके यार तभी तो एन पी भी आया है चलो यार चलो आगे बढ़ते आगे बढ़ रहे आगे बढ़ है अब यार यह रेंडम नमबर दिख रहा है आपको हाँ मुझे परिशान किया जा रहा है अभी वापस आ जाते है रेंडम नमबर दिख रहा है अब रेंडम नमबर कौन सा लेना वो इसने यहां बता रखा है भाई रेंडम नमबर ले लेना उसने समझाया भी है कि रेंडम नमबर किस तरह से लेना है ठीक है तर होमवक और इसक कि या बाकि आपकी मर्जी तर यह कितने रैंडम नंबर तक हमको काम करना नीचे बताएगा कोशन इलस्ट्रेशन है यार अपनी हिसाब से मैनेज कर लिजी आप 10 रैंडम नंबर लेकर भी काम कर लेना पाच लेकर भी काम कर लेना ठीक है होमवक है होमवक है हम टाइम पास नहीं करेंगे आज खतम करना और लाश्ट डे रिविजन कोश्चन भी हमको सेलेक्ट करना है अगला टॉपिक लिखो एक कोश्चन अभी भी बाकी है एक कोश्चन बाकी है वो मझे करवाना इवालवेशन ओफ प्रोजेक्ट यूजिंग यूटी इटीस हाँ 930 तक पढ़ेंगे मुझे दिक्कत नहीं कौश्चन बाकी है हाँ यूटीलिटी बढ़ा हुआ पहले कभी एकोनोमिक्स में हाँ कोश्चन नमबर 42 बाकी है एकोनोमिक्स में कभी यूटीलिटी बढ़ा हुआ है क्या थोड़ा बहुत नई सर कुछ नहीं बढ़ा है चलो तो कोई बात है हमें एकोनोमिक्स आता भी नहीं वैसे भी जरूरत भी नहीं है तिमपल लैंग्वेज में समझाऊंगा बहुत ज़्यादा हम एकोनोमिक्स में घुसने की कोशिश नहीं करें एकोन यहार कोशी खुशी माननके चलो एसा है ठीक है हाँ इतना बड़ा डेफिनिशन बहें यह कह रहा हूं कि यार यह माननके चलो खुशी ठीक है सर Cash Flows और Utilities लिखोगे example, example से समझने की कोशिश करेंगे तब cash flow हम किसी project में पैसा लगा रहा है, तो cash flow क्या हो सकता है तो मैं कह रहा हूँ कि सर minus 20,000 भी हो सकता है minus 10,000 भी आ सकता cash flow भी हो सकता, NPV भी हो सकता minus 20,000 भी हो सकता, minus 10,000 या 0 भी हो सकता है, वही कुछ भी हो सकता न probability या सर पॉजिटिव भी हो सकता है 15,000 भी हो सकता है बिलकुँ या सर ज्यादा हो जाएगा फोड़ा कम करता है या फिर 40,000 भी हो सकता है अब मैं जो खुशी है ना मेरे अंदर जो खुशी है उसको मैं नमबरिंग करने की कोशिश कर रहा हूँ कैसे करोगे यह मेरा भुद्धे का काम नहीं यह इकोनोमिक्स में जाके पता करो कि क्वाइंटिफाइट कर सकते ही कि नहीं कर सकते यहां दिया रहेगा खुशी कितनी खुशी अगर माइनस अगर कैश फ्लो नेगेटिव रहा तो मुझे दुख होगा खुशी नहीं होगी सर कितना उसको एक नंबर दे रहाओ मैं नंबर दीजीस मेंने नंबर दे दिया माइनस एठी और सर माइनस 10,000 रहा तो चलो यार दुख है पर थोड़ा दुख कम हो जाएगा और कितना हो जाएगा मैंने एक नंबर दिया माइनस 20 और सर ना प्लास ना को ना खुशी ना गम जीरो मैं नंबरिंग कर रहा हूँ ठीक ऐसी ब्रेक है पाच मनट का ठीक है सर मेरे खियाद से अब ओडियो वीडियो में कोई समस्या नहीं है बहुत बात ही हो गई सर ठीक है माइनस 80 हो गया माइनस सर पंद्रह आजार आया तो फिप्टीन थाउजन आया तो सर फिप्टीन थाउजन आया तो यार थोड़ा सा यहां पक्का खुशी इधर गम है इधर खुशी है वाउ सर मजा आ रहा है ठीक और सर कितना ठीक ले लेते हैं और यहां ले लेते हैं कोई भी फिगर ले लो यार दिया रहे है एक्जाम में 40 और सर 40 थाउजन आ गया तो तो और ज्यादा खुशी इधर गम है और मैंने किसी प्रोजेक्ट में पैसा लगाया प्रोजेक्ट ए है और उसका कैश फ्लो है और उसकी प्रोबैबिलिटी कैश फ्लो कितना आ सकता है कैश फ्लो 40,000 आ सकता है इस बात की प्रोबैबिलिटी है 0.5 कैश फ्लो 15,000 भी आ सकता है इस बात की प्रोबैबिलिटी है 0.3 कैश फ्लो माइनस 10,000 भी आ सकता है इस बात की प्रोबैबिलिटी है 0.2 कैलकुलेट expected utilities and decide whether project should be एक्सेप्ट इट खतम करना है भाई आज टाइम पास करवा रहा हूं मैं जानता हूं कि मैं यह सब चीजे क्यों दिया है मुझे समझे में नहीं आता है चलो पर आया है तो कर लेते हैं मैंने प्रोजेक्ट ए में पैसा लगाया है कैश फ्लो चालिस जार भी आ सकता है 15,000 भी आ सकता है 10,000 मुझे एक्सपेक्टेड कैश प्लो नहीं चाहिए मुझे चाहिए एक्सपेक्टेड यूटिलिटीस निकल सकता है क्या यस कैलकुलिशन अप एक्सपेक्टेड यूटिलिस निकल पर अच्छे से करोगे तो अच्छी बात है हाला कि आप भी जानते हो कि यह टाइम पस हो गया यह कैश फ्लो लिखा कितना कितना आ सकता है 40,000, 15,000 और माइनस 10,000 और यूटिलिटीस दिया है 40,000 पर 60,000, 15,000 पर 40,000 और 10,000 पर माइनस 20,000 प्रोबैबिलिटी, 0.5, 0.3, 0.2, तो यूटिलिटीस को किस से मल्टिप्लाई कर दोगे प्रोबैबिलिटीस 60 into 0.5, 30, 40 into 0.3, 12, 20 minus into 0.2, minus 4, एक स्पेक्टर यूटिलिटी है कि 30, plus 12, minus 6, 38, और क्योंकि खीलिपनी, आस्पेक्टर यूटिलिव ū कर दोवे, तो अ प्रोभित बदीपना सुटिटवी यू न ऊ Спjerजक्टर प्रोज्ट इस नम्टिवा़ खेदेश बहर्लिटीस अ Moscow चरेश्टरिते बहराना प्यार लेना गलती से आ गया ना तो बैंड बच जाएगी यह करके जाते नहीं है लोक क्योंकि सब को मालूम है कि यह सब कुछ काम का नहीं है इमिलेशन तो तो भी चलो चल जाएगा तो कुछ है ही नहीं है बस यही है कुश्चन इसको तो मैं वैसे भी होमग देने वाला था यार चलो फिर मैंने सेजा टाइम तो बहुत है अभी बच्चे बोल रहे है नाइन थर्टी तक रखना है तो चलो टाइम पस हो जाए जै बिल्कुल इही कोशिष रहे नोट कर लिया है बाते कर लिया है क्या अभी पॉर्टफोलियो थो मुझे मालूम है कि यार सॉट्ट वर्हेर में जो इस्य आ रहा है सब कल खतम करना है चलो मेरे ठैसे नोट कर लिया मैं आगे चल रहा हूं कोश्चन नमबर 42 और यह आपके ICAI का कोश्चन है कोई बताएगा यह कोश्चन नमबर ICAI का TYK के कौनसा है कोश्चन नमबर 42 इंस्टेट्यूट का कोश्चन से इंस्टेट्यूट का है ICAI इस तो ती वाई के 21 इस तर लास्ट कोश्चन इसके बाद एक तरब से देख रहें कि कौन-कौनसा कोश्चन बाकी है वो भी डिसकूस करने है कोश्चन नमबर क्या ऐसा हो सकता है कि एक कैलकुलेटर में हो जाए क्यों सा प्रोजेक्ट सेलेक्ट करना है और क्यों यूटिलिटी दे रखा है calculator में हो जाए अगर हो सकता है तो क्यों homework ले calculator में कर लेते हैं अगर हो सकता है तो ठीक है homework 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 ले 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 दे चलो homework एक question तो होना चाहिए यार हमारी copy में एक question ये वाला होना चाहिए ठीक है सर हो जाएगा चलो वापस अजाए कौन-कौन से question बच्चे हुए बच्चे बोल रहा है कि सर कोई question बच्चा हुआ है अच्छा बात हुई थी हमारी APV adjusted present value adjusted present value में हाँ class copy में करूगे ज्यादा अच्छा यार एक question रहना चाहिए आपको seriously बताओं अगर ये एक बार देखा नहीं है ना नहीं बनने वाला वहां तो समझ भी नहीं आएगा बच्चे करना क्या है भाई इस question का seriously बोल रहा हूँ लग ऐसा रहा कियार क्या करना कुछ नहीं है इसमें लेकिन एक बार नहीं किया है ना नहीं कर पाओगे क्लास वर्क में ही करना इसको प्लीज डाल देना क्लास वर्क में question number four में लिख लीजिए question number four करेंगे हम security valuation के साथ में question number four जो study mat check कर रहा है तो मैं जानता हूँ कि सारे question study mat के हो चुके है question number 49 question number 49 question number 49 homework है question number 49 तो time pass है उसको ना भी करोगे तो चलेगा example कर लिया ना आपने simulation का तो भी चल जाएगा example sufficient है और example से हो जाएगा पर फिर भी एक बार देख ले ना कि यार वो random number किस तरह से दिया है बस बाकि और कुछ नहीं है और question number 50 यह एजिस्टेट प्रेजेंट वैल्यू है वह यहां नहीं पढ़ एक topic पढ़ाऊंगा वहां बहुत ज्यादा बिजनेस वैल्यूशन के साथ में पढ़ना चाहिए ऐसा बताया भी इस्टेडी मेट में हम बिजनेस वैल्यूशन के साथ में पढ़ेंगे क्योंकि वहां बहुत सारी question question is APV के ठीक है तो जब मैं वह करवांगा न तो यह question वहां सास्थ करवा दूगा मुझे याद रहेगा आप tension मत लेजे question number 50 इसके अलावा कुछ question दो question छोड़ा था मैंने क्योंकि वह मुझे binomial tree पढ़ाना पड़ेगा binomial बाकि सब कुछ हो चुका है question number 49 homework में question number 4 की बात करा हूँ multiple choice question का क्या करना है sir वो देखेंगे अभी मैं बात करूँ पहले यार हम last day revision question लिख ले capital बश्टे सबसे पहले start किया था हमने inflation से answer की वगेरह साब देदूंगा वेटे आप मेरे साथ ये chart बना लो के क्योंकि इसके लिए लोग परेशान हो जाते हैं काम आएका सबसे पहले हमने जो बात किया था वो किया था inflation और sir inflation में क्या सीखा था आखिर कुछ नहीं हमें एक concept जो main था वो concept कौन सा main था वो ये था कि sir real cash flow को जो discounting करेंगे वो करेंगे हम real discounting rate से और nominal cash flow को जो discounting करेंगे वो करेंगे nominal discounting rate से ठीक है nominal cash flow को nominal discounting rate और real cash flow को real discounting rate basic भी तो पढ़ा था नो उससे पहले वो basic आपके काम का नहीं है और sir NDR आता था तो हम कैसे निकालते थे अगर NDR हमको निकालना रहता था nominal discounting rate तो बेटे आप एक factor into factor करते थे factor into factor हाँ sir याद आया हाँ sir उस पे और एक चीज़ याद था कि हम depreciation जोए ना depreciation उस पे हम inflation का effect नहीं ले रहते थे हाँ वो चीज़े याद रखना है वो चीज़े याद रखना है depreciation पर वही काम की जीशन no inflation अगर मैं अब inflation के topic पे आता हूं सीधा inflation पे आता हूं तो इस में से हमें कौन कौन से questions ऐसे है जो लग रहे हैं कि अर हमें रखना चाहिए बाकि हम time pass वाले question बिलकुल नहीं रखेंगे inflation question number 44 आपके पास book होगी मुझे मुझे ऐसा लग रहा कि आपके पास book होगी तो page number 66 पे आओगे उसमें question number 44 और 45 एक जैसे हैं तो कोई भी एक question हमको रखना है अच्छा question है तो sir इसके लिए हम question number 44 रखेंगे 45 नहीं करेंगे 46 में अच्छा question है question number 46 रखने का बनता है question number 46 भी अच्छा question है वो भी रखेंगे sir इसके अलावा हम लोग question number 47 के अलावा 46 हो गया 47 में कुछ special है क्या 47 में कुछ भी special नहीं है 47 नहीं रखेंगे 48 रीपीट question है 48 भी नहीं रखेंगे तो final हो गया है कि میں repeat question को कट करते वे चलन रहा हूँ final हो गया है कि हम question number 44 और 46 inflation में करेंगे उसके अलावा question नहीं अगर करने का दिल है तो अलग बात है वाकि conceptual में आपको बता दी है इन दोनों question में हमारे concept कवर हो जाएगी एक question में अलग-अलग rate पे inflation है और इसके अलावा examples तो करना ही करना example में मैंने सब कुछ कवर कर वा है ठीक है सर इसके अलावा दूसरे topic पे आ गया थे तूसरा क्या किया था risk analysis और risk analysis के अंदर पहले point में जो हमने किया था वो किया था probabilistic approach या statistical approach जब probabilistic approach में होता क्या था कुछ नहीं यार वोई तीन चीजे सिखा में एक तो सिखा standard deviation नहीं एक तो सिखा expected NPV कोई formula नहीं लिखवा रहा हूं है और दूसरा सिखा standard deviation और तीसरा सिखा coefficient of variation CV हाँ CV का formula चाहो तो लिख लेना पर इतने बार CV निकाला है हमने तो हमारा काम हो चुक है अगर हम आते हैं probabilistic हमारे risk analysis पे page number 19 पे मिल जाएगा risk analysis question number 13 IC AI का favorite question question number 13 तो रखने का बनता ही है कैसे भी question number 13 हाँ जी बिलकुल सही है लिख लेना CV भूल जाते हैं पर आप नहीं बूलो question number 14 कोई काम का question नहीं है question number 15 भी ना भी रखो चल जाएगा question number 16 अच्छा question sir question number 17 नहीं आएगा question number 18 सब ये simple simple question थे question number 19 वो variance निकालना standard deviation निकालना जरूरत नहीं है question number 20 से एक बार पता लग जाएगा कि यार cash flow से कैसे coefficient हो हाँ question number 20 रख लेते है बस और कुछ नहीं पर इसके बाद क्या किया ये last day revision question नहीं है नहीं है ऐसा कोई sequence में पढ़ना जरूरी नहीं है पर वो जिस sequence में पढ़ा हूँ sequence में मैं लिखा दे रहा हूँ अच्छा ये last day revision question आप इसको मान के चलो वो आपकी मर्ची है पर मैं वो questions select कर रहा हूँ कि इन questions में यार सारे concept हमारे cover हो जा रहा है इसलिए हो सकता कि questions ज़्यादा हो कम हो मैं नहीं जानता मेरा target है concept सारे cover हो जाने जाए इसके अलावा हमने पढ़ा था RADR RADR कौन सा techniques था RADR हमारा conventional techniques था पर उससे हमको मतलब नहीं ज़्यादा थी हो इसे हमने कहा हमने पढ़ा था RADR risk adjusted discounting rate और RADR में क्या था यार risk ज़्यादा RADR ज़्यादा ही पढ़ा था risk ज़्यादा प्रोजेक्ट में तो RADR भी ज़्यादा होना चाहिए और इसमें दो टाइप के question थे एक coefficient of variation था हाँ normal business other business तो इसमें दो टाइप के question थे एक में जो RADR निकालना था वो CV देखकर निकालना था और एक में CAPM यूज किया था risk index हाँ वह दो question है मतलब सर एक कर लेते हम लोग question number 21 जिसमें CV दिया है और CV के हिसाब से हमको discounting rate लेकर NPV निकालना था और एक था question number 22 जिसमें हमने CAPM equation का यूज किया रिस्क ज़्यादा तो RADR ज़्यादा बिल्कुल से और इसके बाद और एक चीज पढ़ाता और सर क्या पढ़ाता इसके बाद इसके बाद पढ़ाता certainty equivalent और certainty equivalent में करते हैं क्या थे certainty equivalent में हमको कुछ factor दिया रहता था certainty coefficient ही दिया रहता था हम क्या करते थे सर हम निकालते थे risk pre cash flow और वो कैसे निकालते थे वो निकालते थे expected cash flow को multiply करते थे c e यह दिया रहता था question में तो हम ज़्यादा tension नहीं लेते थे हाँ याद आ रहा है और सर इसके लिए तो एक ही question sufficient है अगर मैं कहूं question number 24 कर लोगे तो वो sufficient question number 24 और fourth number पर क्या किया था decision tree decision tree का एक बिल्कुल नॉर्म है वो decision three three था ही नहीं अक्चुरा तो मैं ज़्यादा बात नहीं कर सकता है एक normal question था और वो था question number 26 और question number 26 में हमने क्या सीखा था तो याद करो उसमें हम हाँ एक gold mine वाला तो करने ही पड़ेगा भाई वो तो आला कि वो institute का question हमारे module का question नहीं है ICAIKSM का पर question number 26 में याद करो सबसे पहला जो हमने किया था best NPV, worst NPV यह सब निकाला था बहुत सारी चीज़े हमने total 6 NPV निकाला था वो वाला question तो आपको करना बढ़ेगा वो अच्छा question और इसके अलावा gold mine वाला question please कर ले ना क्योंकि वो real option में मैं आपको करवाँगा वैसे भी question number 27 इसके अलावा और यह question था जो actual में decision ट्रीका था वो था question number 30 सर यह question number 30 कौन सा वाला था question number 30 वो वाला question था CA करना की become करना उस type का हाँ सर याद आया याद test करना था किसी चीज़ का software बनाने वाला इसके आगे नहीं जाऊँगा मेरे board में जगा नहीं है सर यहाँ arrow दे देते इसके बाद सर अदर techniques पढ़ा था risk analysis की other techniques भी पढ़ा था हम लोगा और other techniques में सबसे ज़्यादा जिस पे time लगा वो था sensitivity analysis sensitivity analysis sensitivity analysis जो हम करते थे वो हम unfavorable direction में कुछ करते थे याद पता नहीं याद नहीं आ रहा हाँ कुछ सोचते थे बुरा बुरा सोचते थे और एक समय पर एक ही factor change करते थे वन फैक्टर वन टाइम वन फैक्टर वन टाइम हाँ सर इस तरह से कुछ करते थे unfair हाँ दो method थी याद आया और उसकी two method एक method में आप change करते थे और दूसरा था NPV क्या करते थे उसमें zero करते थे method का नहाँ marginal approach बुल सकते है margin of safety पर ऐसे याद रह गए एक में change करते थे क्योंकि method का कोई नाम तो नहीं है वह हम ही दे रहा है एक में change करते थे 10% बढ़ाना कम करना और एक में ऐसा कुछ करते थे कि NPV 0 आ जाता था और आप लोगों को पता है धीरे धीरे कौन सा method में मज़ा आने लगा था second method में जिसमें NPV 0 लेकर करते थे उसके question कौन कौन से सर्व भी देख ले थे sensitivity है एक question है question number 31 वह मैं नहीं करवाँगा क्योंकि वही same example में आपको example तो ऐसी भी करोगे आप question number 31 में revision में नहीं डाल रहा हूं क्योंकि example करने वाले हूं अगर अच्छे question की बात कर ले है क्योंकि same example में ने दो method से करवा रखा ठीक है तो सर एक question number 32 अच्छा question है question number 32 अच्छा question question number 32 अच्छा question question number 32 बहतरीन question है sir और question number 33 का क्या लगता है question number 33 भी अच्छा है 34 तो डाल नहीं डालना है तो अगर मुझे कोई 3 question डालना रहा क्या लगता है 33 33 इजी था यार तो 34 35 34 35 32 34 35 ठीक है sensitivity analysis में बस इतने question है हर question अलग-अलग है ठीक है और बहतरीन question आप यह बन सोचना कि यह बन जाएगा तो यह भी बन जाएगा यह question अलग है इसमें अलग है इसमें एक point अलग है उससे एक point की वज़ा से मैंने 35 डाला है ठीक है sensitivity analysis भी हो गया उसके बाद scenario analysis है तो scenario analysis ना करो यार क्योंकि कुछ है नहीं है हमको बार-बार NP उसकी जगह क्योंकि आप hearts model और healer model कर रहे हो हाँ जी उसको revision में नहीं एक point डाल सकते हैं पर 35 पूरा कर लेते हैं उस point की वज़ा से मैंने revision में डाला है इसको ठीक है सर आगे चले यस मैं थोड़ा सा आगे चल रहा हूँ 36 काम का नहीं है scenario analysis काम का नहीं है अब वो जो कल बढ़ा था कौन-कौन सा model बढ़ा था hearts and healer model replacement मैं तो भूल गया था replacement भी तो था danger वाला topic replacement decision कोई बात नहीं आज हमने वैसे आज सबको मालू है कि क्या हुआ है class में ठीक है हम लोगोंने cheat निकालना खेले है कुछ किया ही नहीं तू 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 replacement पे आ जाते है replacement में question number 5 करना होगा आपको इस पे मैं लिखवा नहीं रहा हूँ ये तो हमको replacement बच्पन से करते है question number 5 question number 6 मालू में इतना खतरना question है इसको हमने खूब जमके रटा है question number 6 और इसको मैं डाल रहा हूँ क्योंकि ये आपको याद रही नहीं सकता question number 6 के अलावा question number 7 नहीं करेंगे question number 8 भी करेंगे question number 8 भी अच्छा question है replacement में तो हर question अलग था question number 9 भी करेंगे optimal replacement cycle question number 10 repeat है question number 11 कर लेना जा question number 12 नहीं करेंगे क्या करेंगे question optimal replacement की total मिलाकर 3 question है 3 मेंसे मैंने 2 हटा दिया एक तो करने ही पड़ेगा जो बड़ा वाला question मैंने करवाय था सुरू मैं बाकि जो homework दिया मैं वैसे भी यहाँ डाल नहीं रहा हूँ ठीक अब last topic बच्छा और क्या पढ़ाता सर हम लोगने और पढ़ाता हमने hurts and healer model और फड़ा लिख लेते ही याद रहेगा कम से कम इस चार्ट में hurts model यूज होता था यह perfectly dependent हाँ sir इसका standard deviation of NPV कैसे निकार लिख लेता हूं यार standard deviation of cash flow 1 और 1 plus r power 1 standard deviation of cash flow 2 और 1 plus r power 2 इसा कुछ करते हैं standard deviation hurts model और एक कौन सा था हमारा healer model और healer model में क्या सीखा था sir cash flow independent और इसमें भी standard deviation of NPV निकालने का लेकिन यह ऐसा वाला form square 1 plus r to standard deviation of cash flow square 1 plus r power 4 समझ जाओगे इसके बाद हाँ मैं चेक कर रहा हूं इसा कोशन यह वाला बिना अंडरूट के था यह अंडरूट क्यों लगा क्योंकि variance है तो यह स्क्वेर रूट तो करना ही पड़े और कोई option नहीं है अगर मैं कहूं कोशन की बात कर ले यसा तो कोशन नमबर 37 करना ही होगा अच्छा कोशन था और कोशन नमबर 37 अगर देखूं तो मैं हिलियर मॉडल कोशन था उसके बाद सर कोशन नमबर 38 वो भी अच्छा कोशन है तो सारी कोशन 39 छोड़ देंगे अगर कैश फ्लो अउनली डिपेंडनेट हुए तो हिलियर मॉडल ही लगे का सर कोशन नमबर 40 करेंगे क्या हाँ कोशन एक कोशन शुड़वाया ना भाई और क्या चाहिए एक कोशन तो शुड़वा दिया मने और सर 41 भी डाली दोना यार हाँ एक कोशन तो नहीं करना पड़ेगा कम से कम इससे अच्छी बात क्यों होगे पस और कुछ बचा क्या मुझे छोटा करना बढ़ेगा आपके पाद जगा होगी ना उधर आँ सर एक किया था सिमिलेशन उसका सिर्फ एक्जाम्पल कर लेना कहीं और चिपकाना पड़ेगा वेजनती अगर है तो वहां मैनेज करो और नहीं है तो इधर कहीं चिपका देना नीचे सिमिलेशन किया था उसका सिर्फ एक्जाम्पल करना बस बात कहता है और सर और एक क्या था यूटिलिटी एक ही दो कोशन किया था यूटिलिटी इसका आज पर पता नहीं उस समय तक याद रहेगा कि नहीं रहेगा प्रोजेक्ट आईयरार और एक्विटी आईयरार के कोशन को मैं रिवीजन में नहीं डाल रहा हूँ क्योंकि वो सिर्फ समझाने के लिए क्योंकि आगे मुझे जरुरुरत पड़ेगी ऐसा नहीं है कि सर प्रोजेक्ट आययरार और एक्विटी आययरार और कोशन बाब वन और टू आप यहां करवा क्यों नहीं रहा है उसकी वज़ा है क्योंकि मैंने वो यहां के लिए नहीं करवाया है क्योंकि मुझे आगे जरुरत पड़ेगी इसलिए मैंने वो करवाया business valuation करके टॉपिक जिसमें जरुरत पड़ेगी तो क्योंकि उन दोनों की huge वहां होने वाला है तो फिर हम यहां क्यों revision करें तो यहां revision मेंने डाल रहा है adjusted present value यहां नहीं हो रहा है वो होगा आपका business valuation उसे साब से बस इतना ही है हमारे capital listing ठीक है scenario analysis का अनन्त बात यह है कि जब हम यह कर रहे है hillier model और हर्ट्स model उसमें scenario के base पर NP भी निकालना हाँ तेविस question हमने निकाला है total मिलाकर 23 question sufficient अब यार इतना तो करना ही पड़ेगा revision में और एक ही बार revision में फिर तो यह सब कुछ याद हो जाएगा बहुत ज़्यादा special है नहीं अब यार सुनो finally खतम हो गया कल से portfolio start होगा एक बात करनी है conceptual बीच में करता तो सायद आपको दिक्कत होती formula sheet मुझे बनानी पड़ेगी अक्षे formula sheet actually मेरे पास है नहीं है वो तो कोई भी मेरे student बना लेगे फिर भी मैं मुझे बनानी पड़ेगी formula sheet capital listing के space ले अच्छा आपके पास है हाँ तो आप मुझे पहुचा दीजीगा मैं अपने type piece से type कर वालूंगा ये सारी चीट चलो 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 अब एक conceptual बात करनी है अगर मुझे 5 मिनट का time देते हो तो हाला कि capital listing तो हो गया है पर अगर आप बोलो तो एक conceptual बात करनी है बात करता हूँ thank you project A project B ठीक है अब सुनना दो project A और B कुछ लिखने की ज़रूरा था ही नहीं है बस आप ही से पूछ रहा हूँ इसमें पैसा लगा रहा है एक लाख और इसमें भी पैसा लगा रहा है एक लाख या कुछ और ले ले लेते है एक लाख इसमें cash flow आएगा फर्स्ट यर, सेकेंड यर, थर्ड यर 60,000 20,000 40,000 और इसमें भी cash flow आएगा फर्स्ट यर, सेकेंड यर, थर्ड यर 75,000 55,000 और 20,000 ये अलग है सवाल ये है नहीं लिखना है ठीक है, लिखना नहीं है, बस सुनना सवाल ये है कि आद दोनों project में अलग-अलग risk हो सकती है हो सकती है हाँ अगर अलग-अलग risk हो सकती है तो हमें अलग-अलग rate से discounting करना होता है हाँ तो हमें किस से discounting करना होता है उसका नाम क्या है RADR Risk Adjusted Discounting Rate तो मुझे बस इतना बताईए कि किसको जादा rate से discounting करूँ और किसको कम rate से discounting करूँ तो ना ध्यान से मैं क्या बोड़ रहा हूँ कैसे पता लगाओगे कि किसको जादा rate से discounting करना और किसको कम rate से discounting करूँ बता सकते हो कोई इसको ज्यादा rate से करना है कि इसको ज्यादा पता कैसे लगाएंगे B को ज्यादा rate से discounting करना है ये तो कैसी पता लगाया ऐसी पता नहीं लगा सकते अमित का कहना है सर A को ज्यादा rate से करना मैं कह रहा हूं कि सिर्फ इनी cash flow से पता नहीं लगा सकते उसके अलावा भी ये कोई probability नहीं है यार ये फर्स्ट येर में इतना सेकंड येर में थर्ड येर में cash outlaw के basis पे आप risk नहीं पता लगा सकते risk पता लगाने के लिए तो और चाहिए हमें data चाहिए PVCO के basis पे नहीं पता लगा सकते हमको निकालना पड़ेगा coefficient of variation CV पिना ज्यादा fluctuation के हिसाब से पर ये fluctuation के लिए आपने cash flow के हिसाब से निकाला ना मेरा कहना है किया आप CV निकाल सकते हो CV हाँ अमित fluctuation होने से हम यह नहीं बोल सकते कि यार ultimately तो deviation नहीं निकालना पड़ेगा ना मेरा कहना है कि आप CV निकाल सकते हो coefficient of variation हाँ सर निकाल सकते है अब CV निकालना तो CV के लिए क्या निकालना पड़ेगा हमें standard deviation agree है हाँ standard deviation निकालना पड़ेगा अब standard deviation के लिए हमें expected NPV निकालना पड़ेगा हाँ सर ये भी बात सही है और expected NPV के लिए हमको discounting करना पड़ेगा हाँ तो मैं तो वही पूछ रहा हूँ ना कि discounting rate कि क्या लेना है हाद हो गई यार बस मैं क्या कहना चाहता हूँ समझने की कोशिश कीजिए मैं ये कहना चाहता हूँ यार कि क्योंकि आप कह रहे हूँ कि सर रिस्क पता करना है तो रिस्क पता करना तो CV निकालना पड़ेगा या फिर HD निकालना पड़ेगा TV के basis पे और सर इन सब के लिए expected NPV निकालना पड़ेगा बस मुद्दे की बात कर रहा हूँ अब सुनना ध्यान से अब एक important बात जब जब भी किसी question में आपको HD calculate करना होता है आकरी बात कर रहा हूँ ध्यान से जब भी आपको standard deviation करना calculate करना होता है आपको risk पता करना होता है तो जो cash flow है उसको कभी भी आप केई से discounting नहीं करो करते हो आप उसको RF से discounting करते हो और यह नहीं बात क्यों बोल रहा है इसलिए बोल रहा हूँ कल को कोई दिक्का तो इसलिए it means जब भी standard deviation calculate करना होता है standard deviation तो जब भी अगर बोलेगा कि चलो risk निकालो यार जब भी बोलेगा risk निकालो तो फिर आप इसको discounting यही से RADR से कैसे discounting कर सकते हो अगर आप RADR से discounting कर रहा हो तो यार तो आपड़ डबल हो गया RADR से discounting भी कर रहा हो और HD भी निकाल रहा हूँ जब भी HD निकालने के लिए बोला जाता है discounting risk free से किया जाता है logically conceptual सर्च concepts अपने पास रखो ICAI क्या कहता है ICAI का जो मन है वो कर देता है और अधिकतर question में वो भाई सापको जो discounting rate है उसी से discounting कर देता है वो RF का यूज नहीं करता मैं इसलिए आखरी बार last में discuss कर रहा हूँ और कई question में देखो एक question आया था तेरे बास होगा जैसे ये question है क्या मुझे इसमें HD निकालना था हाँ तो देखो discounting rate प्यार से देखो क्या लिखा है 6% risk free rate क्यों आपने पूछा नहीं आपने पूछा नहीं मैंने बताया भी नहीं इसलिए नहीं बताया कहीं आप उस समय बनाते बनाते कहीं मुझे लडाई ना कर रहा हूँ क्योंकि अगले question में भाई साब वो सीधा discounting rate लिख देता है तो मैं तो परिशान हो गया ना यार लेकिन actual में ये question में बिल्कुल सहीं लिखा था ये question में discounting लिख देता सर कहना क्या चाहते हूँ बस इतना बता दो कहना बस इतना चाहता हूँ अगर RF दे दी है ना तो RF से discounting कर देना बहस मत करना क्या RF से actual में RF से ही discounting होता है खैर सर बस बहुत हो गया अब हमको घुसके नहीं पढ़ना है हो गया हमारा capital बश्टी ठीक है तो कल मिलते हैं class over कर रहे हैं हम लोग please revision कर लेना one week का time है आपके पास पीच में रक्षा बंदन भी है तो please revision कर लेजिएगा पोर्टफोलियो मैनेश्मेंट ठीक है thank you so much bye bye